अगर आप भी मिनिमम प्राइस में बेस्ट क्वालिटी होम इंटीरियर कराना चाहते हैं, कम से कम पैसों में वॉल डिजाइनिंग करवाना चाहते हैं अपने रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट के लिए, कमर्शियल प्रोजेक्ट के लिए, घरों के लिए, तो उसके बारे में हम डिटेल में आज बात करने वाले हैं। एक बेस्ट ऑप्शन होता है wall moulding, यानी कि पीवीसी चारकोल मोल्डिंग होता है ये। इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। कम से कम प्राइस में हम इसे कैसे अपने वॉल्स को ब्यूटीफुल बना सकते हैं, अपने हॉल को, बेडरूम को, डाइनिंग को, और इसके बारे में टेक्निकल इंफॉर्मेशन आपको मिलने वाली है। आज हम देखेंगे raipur छत्तीसगढ़ की एक्चुअल साइट विजिट की फोटोज एंड वीडियोस। हमारे Impressive Interior and Construction के साइट की फोटोज और वीडियोस हम देखेंगे और पूरे डिटेल में समझेंगे। इस जो ये मटेरियल होता है, मोल्डिंग बीड भी इसे बोलते हैं, जो आप स्क्रीन में देख सकते हैं, ये अलग-अलग थिकनेस, अलग-अलग डिजाइन में आता है। ये जो मोल्डिंग बीट है, पीवीसी मोल्डिंग बोल लीजिए, ये चारकोल मोल्डिंग बोल लीजिए, इस मोल्डिंग बीट के बारे में डिटेल में बात करेंगे, इसके प्राइस के बारे में, इसके मटेरियल के बारे में, इसके इंस्टॉलेशन प्रोसेस के बारे में बात करेंगे और इस पूरे प्रोसीजर के बारे में हम डिटेल में जानेंगे। तो उससे पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज हमारे यूट्यूब को और इंस्टाग्राम को सब्सक्राइब कर लीजिए और फॉलो कर लीजिए। आपके अपने raipur छत्तीसगढ़ के प्रोजेक्ट वीडियोस हम लाते रहते हैं। तो चलिए एक एक करके डिटेल में बात करते हैं हमारे मोल्डिंग बीट के डेडिकेटेड वीडियो के बारे में। हेलो एवरीवन, मैं हूं civil engineer Danish, NPTEL IT Kharagpur से Impressive Interior and Constructions में आप सबका स्वागत है। हम आज बात कर रहे हैं अपनी मोल्डिंग बीट के वीडियो के बारे में। तो ये जो पीवीसी मोल्डिंग है, ये सबसे पहले मटेरियल के बारे में बात करते हैं कि ये जो मटेरियल होता है इसका, ये बनता है चारकोल पीवीसी से। चारकोल कार्बन बेस्ड मटेरियल है और बहुत स्ट्रांग होता है और बहुत अच्छा मटेरियल होता है। इसमें जो मशीन से कटिंग होती है, इसमें फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है। इसको वॉल में लगाने के बाद हमको पुट्टी और पेंट भी करना होता है, तभी उसका एकदम ब्यूटीफुल लुक आएगा इस मोल्डिंग का। और सबसे इंपॉर्टेंट एक टेक्निकल बात मैं आपको बताता हूं कि अगर आप मोल्डिंग बनवाना चाहते हैं अपने लिविंग रूम में, हॉल में, बेडरूम में या डाइनिंग में या कहीं भी किसी wall design करना चाहते हैं आप, तो हमेशा ये wall moulding आप चारकोल पीवीसी वाली ही खरीदिए मार्केट से, क्योंकि कई लोग इसको POP plaster of Paris material में भी मोल्डिंग बनाते हैं। वो टेक्निकली बहुत रॉन्ग चीज है, क्योंकि पीओपी जो है वो पानी से खराब होता है और बहुत डेलिकेट और फ्रेजाइल होता है। तो अगर आप उसमें अगर पीओपी से मोल्डिंग बनवाएंगे तो डेफिनेटली आप लॉस में जाने वाले हैं। ये मटेरियल जो होता है पीवीसी चारकोल, ये बहुत अच्छा मटेरियल है। अनटिल अनलेस अगर आप इसे फिजिकल डैमेज नहीं करेंगे तब तक ये मटेरियल बहुत अच्छा चलेगा, इसकी लाइफ बहुत अच्छी रहती है। और हम आज देखने वाले हैं हमारे raipur छत्तीसगढ़ की साइट वीडियोस। तो चलिए एक एक करके, बहुत सारी साइट्स हैं उसके बारे में अलग-अलग डिजाइन करके हमने ये मोल्डिंग लगाई थी वॉल में, उसको एक एक करके देखते हैं। और अगर आपको भी raipur छत्तीसगढ़ में ये पीवीसी मोल्डिंग चाहिए तो आपको ये मटेरियल अवेलेबल हो जाएगा डायरेक्ट फैक्ट्री प्राइस में। यस, आप सही सुन रहे हैं। अगर आपको भी interior designing की कोई मटेरियल, डेकोर की कोई मटेरियल, चाहे प्लाईवुड हो, लैमिनेट हो, माइका हो या फिर ये पीवीसी मोल्डिंग हो, अगर ये भी आपको चाहिए तो ये डायरेक्ट फैक्ट्री प्राइस में हम प्रोवाइड कराते हैं। तो चलिए एक एक करके साइट के बारे में देखते हैं। जो फर्स्ट साइट का फोटो आप देख रहे हैं यहाँ पे स्क्रीन में मैं अवेलेबल कर दूंगा, आपको डिस्प्ले होएगा फोटोज। ये एक्चुअल साइट फोटोज हैं raipur की। यहाँ पे साइट में जो wall moulding लगाई गई है, इसमें आप देखेंगे कि वॉल का कलर और मोल्डिंग का कलर जो पेंट किया गया है उसे सेम बनाया गया है। interior designing की जो थीम होती है इसमें हम कॉम्प्लीमेंट्री स्टाइल बोलते हैं। कॉम्प्लीमेंट्री स्टाइल का मतलब होता है कि बैकग्राउंड और फोरग्राउंड, यानी कि बैकग्राउंड की जो वॉल है और जो हाईलाइटिंग मटेरियल है ये मोल्डिंग, उसको सेम कलर से पेंट किया जाता है ताकि लुक लग्जरी आए और एक रूमीनेस का इफेक्ट आए। आपकी छोटी वॉल्स भी डिजाइनिंग के कारण बड़ी और ब्यूटीफुल लगेंगी। ये जो आप साइट देख रहे हैं, इसके लिए हमारे जो क्लाइंट थे उन्होंने हमको इसकी कंसल्टेंसी भी ली थी टेक्निकल गाइडेंस के लिए, और हमने यहाँ पे फैक्ट्री प्राइस में मटेरियल भी प्रोवाइड किया था। ये क्लाइंट का कॉल हमें लंदन से आया था और आप जो एग्जीक्यूशन देख रहे हैं इसमें आपको दिखेगा कि फिनिशिंग कितनी ब्यूटीफुल, कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है। यहाँ इसमें हॉल में भी लगी है मोल्डिंग, इस साइट में वॉल्स पे जो मोल्डिंग लगी है वो डाइनिंग में भी लगी है, डाइनिंग रूम में भी लगी है, और इवन बेडरूम्स में भी wall moulding यहाँ पर लगी हुई है, जो आपको बहुत अच्छे से स्क्रीन में विजिबल है। आप भी ऐसी wall moulding ये वाले स्टाइल से, कॉम्प्लीमेंट्री स्टाइल थीम से, यानी कि वॉल को और मोल्डिंग को सेम कलर पेंट करके बनवा सकते हैं। आप इसमें कोई भी कलर ऑप्शन चूज कर सकते हैं, लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि पेंट अच्छी क्वालिटी का लीजिएगा। पेंट से ही, कलर से ही लुक आता है, पेंट से ही फिनिशिंग का लुक आता है ओवरऑल जो आप देखते हैं। इसमें wall designing में सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, जब wall moulding लगाते हैं मतलब इसकी जो प्लानिंग करते हैं wall moulding लगाने की, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है इसकी स्केलिंग, यानी कि जो एक वॉल का साइज है, सपोज 10 फीट बाय 10 फीट का एक साइज है। अब इस 10 फीट के बाय 10 फीट के साइज में वॉल में इस मोल्डिंग को हमें सेट करना होता है, अरेंज करना होता है, प्लान करना होता है कि क्या साइज का रेशियो लेंगे हम जिससे ये ब्यूटीफुल लुक आए। वो सबसे इंपॉर्टेंट है इसके लिए। और interior designing में यूजुअली प्लानिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जीक्यूशन से पहले। अगर प्लानिंग डिजाइनिंग अच्छी होगी तभी फाइनल आउटपुट अच्छा आने वाला है, ये सब आपको पता है। और हम आज जिस बारे में बात कर रहे हैं, एक तो हमने साइट देख ली है जहां पे हमने wall moulding को एक सेम कलर में देख लिया। अगर आप सब भी raipur छत्तीसगढ़ में रहते हैं और अपने घरों के लिए home interior designing, wall designing, modular kitchen, fall ceiling या फर्नीचर वर्क या इस टाइप की interior designing Construction से रिलेटेड कोई भी वर्किंग कराना चाहते हैं या आपको कोई डाउट क्वेरीज हैं तो स्क्रीन में नंबर डिस्प्ले हो रहा है, आप डेफिनेटली हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं बेझिझक। और आज जो हम पीवीसी मोल्डिंग या मोल्डिंग बीट के बारे में बात कर रहे हैं, आप उसका सैंपल मेरे हाथ में देख रहे हैं, ये कटिंग सैंपल है एक। ये जो बीट होती है इसकी लेंथ होती है 8 फीट। ये जो मटेरियल होता है ये बहुत अच्छा मटेरियल है, यूरोपियन इंटीरियर्स में ये बहुत फेमस है। इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के interior designing जब होते हैं फॉरेन कंट्रीज में भी और हमारे इंडिया में भी इसे इंप्लीमेंट बहुत अच्छे से किया जाता है आजकल, तो बहुत कम पैसों में बहुत लग्जरी लुक आता है। एट द सेम टाइम ये जो मटेरियल है बहुत सस्ता होता है, बहुत अच्छा होता है, लगने के बाद बहुत ब्यूटीफुल लगता है। वॉल में आप इसे अलग-अलग डिजाइन बना के लगा सकते हैं। और ये जो पीवीसी मोल्डिंग है ये बिल्कुल low maintenance, easy to clean है, तो इसमें कोई भी कॉम्प्लिकेशन या कोई प्रॉब्लम नहीं होती। हम जो आज बात कर रहे हैं मोल्डिंग बीट के बारे में, इसमें आप डिटेल में स्टेप बाय स्टेप चीजों को देखेंगे और पूरी तरीके से टेक्निकल इंफॉर्मेशन आपको मिलने वाली, इसके बारे में हम जानने वाले हैं। तो चलिए अपने वीडियो में आगे बढ़ते हैं। ऐसे ही wall moulding आप भी प्ले आउट कर सकते हैं अपनी वॉल डिजाइनिंग करने के लिए। सिंपल wall moulding भी लगा सकते हैं आप और wall moulding को आप कंबाइन कर सकते हैं अलग-अलग डेकोर मटेरियल के साथ जो यूजुअली अवेलेबल होते हैं interior design के लिए, वॉल के लिए। एक मटेरियल आता है लूअर्स, जो लूअर्स पैनलिंग है बहुत फेमस है, और आप wall moulding के अंदर में wall papers as a highlighters भी यूज कर सकते हैं। और इस मोल्डिंग बीट के अंदर में या डिजाइनिंग करते टाइम आप टू वे लाइट्स का और ऐसे डिफरेंट डिफरेंट डिजाइन टाइप्स का यूज कर सकते हैं जो यूजुअली नेट में अवेलेबल होता है। आप उससे इंस्पिरेशन डेफिनेटली ले सकते हैं। और जो सेकंड हम देख रहे हैं हमारी साइट, उसके बारे में हम डिटेल में बात करते हैं कि चलिए देखिए हमने जो ये लगाया सेकंड साइट में जो हमने लगाया है wall moulding, ये हमारे raipur का वीडियो है और आप जो देख रहे हैं कि इसे गोल्डन एंड व्हाइट थीम में बनाया गया है। गोल्डन पेंट किया गया है वॉल के साथ, स्क्रीन में वीडियो डिस्प्ले हो रहा है आपको। और इसकी जो पूरी डिजाइनिंग है इसमें खास बात ये ध्यान दी गई है कि व्हाइट कलर यूज किया गया है so that the wall should look elegant, at the same time it should look simple and eye pleasing. Interior designing में सबसे इंपॉर्टेंट होती है कलर स्कीम। अगर कलर आई प्लीजिंग होंगे तभी आपका डिजाइन ब्यूटीफुल लगेगा। वैसे ही अगर आप भी wall moulding लगाते हैं अलग अलग मटेरियल्स के साथ प्ले आउट कर सकते हैं। आप सबके लिए एक छोटा सा रिमाइंडर है कि ये जो पीवीसी मोल्डिंग वाली हम वीडियो देख रहे हैं इसके साथ हम बहुत सारी चीजें जान रहे हैं आज, लेकिन प्लीज हमारे यूट्यूब को सब्सक्राइब कर लीजिए, इंस्टाग्राम को फॉलो कर लीजिए और हमारी जो raipur छत्तीसगढ़ की थर्ड साइट है उसका आप यहाँ पे फोटोज एंड वीडियोस देख रहे हैं। ये समता कॉलोनी की साइट है और यहाँ पे हमने पीवीसी मोल्डिंग के साथ बहुत अच्छा कलर कॉम्बिनेशन पेंट यूज किया है, एशियन का मटेरियल का यूज किया है, एशियन ब्रांड का पेंट यूज किया है हमने। और रॉयल टेक्सचर सीरीज जो होती है, रॉयल शाइन सीरीज जो होती है, रॉयल का पेंट यूज किया है। इसके साथ आप भी ऐसी wall moulding के साथ गोल्डन टेप लगा सकते हैं जैसे हमने लगाई है। आप देख सकते हैं कितना ब्यूटीफुल लुक आ रहा है, बहुत सिंपल लग रहा है और बहुत लग्जरी लुक आ रहा है। कम बजट में interior designing करने के लिए ये बेस्ट मटेरियल है पीवीसी मोल्डिंग। यहाँ पे हमने साइड पे वॉल का कलर यानी कि बैकग्राउंड का कलर और फोरग्राउंड का कलर यानी कि हाईलाइटर जो हमारी मोल्डिंग है उसमें सेम कलर यूज किया है, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है कंटेम्प्ररी स्टाइल। आप इसे कॉन्ट्रास्ट भी दे सकते हैं अनटिल एंड अनलेस आपकी जो वॉल साइज है उसकी लेंथ अगर 12-14 फीट से ज्यादा है, यानी कि वॉल की लंबाई ज्यादा है, क्योंकि हाइट तो सबकी 10-11 फीट ही रहती है, हाइट में तो हम कुछ प्ले आउट नहीं कर सकते, वहां पे फ्रीडम नहीं है हमारे पास। तो अगर लेंथ ज्यादा है तो आप लेंथ को यूज कर सकते हैं और अपनी wall moulding के डिजाइनिंग के लिए कॉन्ट्रास्ट दे सकते हैं। ये कॉन्ट्रास्ट कैसे दे सकते हैं आप? आप वॉल का कलर लाइट कलर ले सकते हैं और ये जो पीवीसी मोल्डिंग में पुट्टी करने के बाद पेंट करते हैं, इसका पेंट आप डार्क कलर ले सकते हैं ताकि ये थ्री डी इफेक्ट जनरेट करे। थ्री डी इफेक्ट के कारण ये हाईलाइटर लुक आएगा और कॉन्ट्रास्ट, कॉन्ट्रास्ट क्रिएट होगा, एक डेप्थ क्रिएट होगी वॉल में, जो कि एक बहुत आर्टिस्टिक अप्रोच है। लेकिन इसकी कंडीशन ये है कि आपको ये तभी करना है जब आपकी जो वॉल की लेंथ है वो 10-12 फीट से, मिनिमम 10-12 फीट से ज्यादा है अगर, तभी।
नहीं तो ये बहुत वियर्ड लगेगा, अजीब लग सकता है। ये चॉइस सब्जेक्टिव डिसीजन है आप सबके लिए कि जब भी आप वॉल डिजाइनिंग करें। आप भी अगर ये यूज कर रहे हैं मटेरियल वॉल डिजाइनिंग करने के लिए तो हम इसे कहाँ कहाँ यूज कर सकते हैं इसके बारे में भी बात कर लेते हैं। ये मटेरियल को आपको कंपलसरी सिर्फ वॉल में ही लगाना है। बेस डिपेंड करता है, बेस वॉल का भी हो सकता है, बेस प्लाई का भी हो सकता है, वुडन बेस भी हो सकता है, ये डिपेंड करता है डिजाइनिंग के लिए। आप इसे टीवी पैनल के पीछे भी लगा सकते हैं, अपनी डाइनिंग वॉल के पीछे भी लगा सकते हैं, सोफा की बैक वॉल में भी आप ये मटेरियल यूज कर सकते हैं और अपने बेडरूम में भी यूज कर सकते हैं। ये जो मटेरियल है या interior designing की कोई भी मटेरियल, उसके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है उसका डिजाइन पार्ट। ये आप कोई भी मटेरियल यूज करें वो लगेगा ब्यूटीफुल तब ही, सिर्फ और सिर्फ तब जब आपने उसकी प्लानिंग और डिजाइनिंग बहुत अच्छे से की है। और interior designing में मैं आपको एक टेक्निकल एडवाइस देता हूं कि जब भी आप interior designing कुछ भी कराएं, कोई भी मटेरियल यूज करें, तो उसमें थ्री डी डिजाइनिंग कराना कंपलसरी है। मैं आपको कुछ फोटोज प्रोवाइड करता हूं, देखिए स्क्रीन में आपके डिस्प्ले में, कि हम जो interior designing करते हैं उससे क्या-क्या बेनिफिट्स होते हैं। एक क्लाइंट को विजुअलाइजेशन मिल जाता है, एक आइडिया मिल जाता है कि हमारा वॉल जो है या हमारा रूम जो है, हमारा घर जो है, वो बनने के बाद कैसा लगेगा। ये सॉफ्टवेयर में, सिस्टम में पहले से ही पता चल जाएगा। ये जो थ्री डी डिजाइनिंग होती है इसमें हम प्लेसिंग कर सकते हैं, कलर ऑप्शन कर चेंज कर सकते हैं, मॉडिफिकेशन कर सकते हैं अपने चॉइस के अकॉर्डिंग। इसीलिए ये थ्री डी डिजाइनिंग बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। इसमें जो हम स्केलिंग, जो रेशियो सेट करते हैं मोल्डिंग लगाते समय, उसमें भी बहुत ज़्यादा हेल्प होती है ताकि इक्विडिस्टेंस मेंटेन कर सकें वॉल के एजेस से और इसे सेंट्रलाइज कर सकें और सिस्टमैटिक वर्किंग कर सकें। क्योंकि आप interior designing करा रहे हैं, ये एक प्रोफेशनल वर्क है जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट है इसकी प्लानिंग और इसकी जो टेक्निकल नॉलेज है उसके लिए तो मैं हूँ ही। आप बिल्कुल हमसे बेझिझक कोई भी डाउट या क्वेरीज पूछ सकते हैं। स्क्रीन में नंबर डिस्प्ले हो रहा है, अगर आप भी ये वर्किंग कराना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप हमसे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इसके इंस्टॉलेशन के बारे में चलिए बात करते हैं कि हमने थ्री डी डिजाइनिंग तो कर ली, पीवीसी मोल्डिंग के बारे में जान लिया, कलर पेंटिंग के क्या-क्या टाइप्स होते हैं वो भी हमने देख लिए। एक छोटी सी और इंपॉर्टेंट बात होती है कि ये जो थ्री डी डिजाइनिंग का प्रोसेस होता है थोड़ा सा टाइम टेकिंग प्रोसेस होता है, इसीलिए इसको ध्यान में रख के ही वर्किंग करनी है हमको। और ये जो पीवीसी मोल्डिंग है इसके इंस्टॉलेशन के बारे में चलिए बात करते हैं कि हमको इसे लगाना कैसे है। यूजुअली मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाता हूँ कि जब ये पीवीसी मोल्डिंग लगाई जाएगी आपके भी घरों में तो कैसे काम होगा। तो सबसे पहले तो वॉल में मार्किंग एंड डिजाइनिंग होगी, सब थ्री डी डिजाइनिंग होगी, जहां पे आपको पहले से ही पता चल जाएगा कि ये wall moulding लगने कैसे वाली है। तो स्टेप वन में सबसे पहले काम आएगा कारपेंटर का काम आएगा।
कारपेंटर यानी कि बढ़ई इसे wall moulding को मार्किंग के अकॉर्डिंग, ड्राइंग के अकॉर्डिंग ही लगाना चाहिए। और इसे लगाने का तरीका क्या है, ये जो बीट होती है आठ फीट की पट्टी होती है, इसे अलग-अलग साइज में डिजाइन के अकॉर्डिंग कट करते हैं। उसके बाद इसे कट करने के बाद हम इसे जहां-जहां इंस्टॉल करना है, यानी कि जहां लगाना है दीवार में, उसके लिए एक लकड़ी की गिट्टी या फिर पीवीसी की गिट्टी यूज करते हैं, जिसे बीट भी बोलते हैं। वो ड्रिल करते हैं वॉल में। ड्रिल करने के बाद उसे गिट्टी को फिक्स किया जाता है और मार्किंग की जाती है कि कहाँ कहाँ पे इस पे हेडलेस नेल यानी कि बिना माथे वाला खीला लगाया जाएगा। यूजुअली इसे सिलिकॉन से भी डायरेक्ट चिपका सकते हैं, जो सिलिकॉन केमिकल अवेलेबल होता है यूजुअली मार्केट में। और अगर आपको इसकी स्ट्रेंथ बढ़ानी है, लॉन्ग लाइफ मेंटेन करनी है, तो आप ये इसके सपोर्ट के लिए खीला भी लगा सकते हैं, जो हेडलेस होता है, जिसमें माथा नहीं होता, जो खीला में, खीले में। और ये वर्क, ये वर्क करने के बाद, यानी कि कारपेंटर बढ़ई का काम करने के बाद सेकंड स्टेप आएगा पेंटर का। पेंटर का काम है इसे सबसे पहले पुट्टी करना और कलर पेंट से इसे बहुत ब्यूटीफुल बना देना और उसमें फिनिशिंग अच्छी आएगी। आप जो कलर पेंट चॉइस करेंगे वो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप एशियन का ही जाएं। आप अगर मीडियम बजट में जाना चाहते हैं तो ट्रैक्टर शाइन की सीरीज ले सकते हैं, जिसमें थोड़ा शाइनी लुक भी आएगा और अच्छा लुक आएगा मीडियम बजट में। और अगर आप थोड़ा लग्जरी बजट में जाना चाहते हैं या आप इसे थोड़ा डिजाइन वर्क करना चाहते हैं, प्ले आउट करना चाहते हैं, तो आप रॉयल शाइन की सीरीज भी ले सकते हैं एशियन पेंट की, जिसमें ये पेंट वर्क करने के बाद बहुत अच्छा लगेगा, डिजाइन बहुत अच्छा लगेगा। और ऐसे ही जब पहले कारपेंटर काम कर ले, फिर पेंटर काम कर ले, उसके बाद ये पूरा wall moulding लगाने का इंस्टॉलेशन का प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है। अब आ गया है हमारे वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, जिसके बारे में हम ये जो पीवीसी मोल्डिंग का वीडियो देख रहे थे, हमने आज बहुत सारी चीजें जान ली है इसके बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि ये जो मटेरियल के बारे में हमने जान लिया कि चारकोल पीवीसी से बनता है ये मोल्डिंग बीट, आठ फीट साइज की पट्टी आती है और जो आप डिजाइनिंग कर रहे हैं उसके हिसाब से क्वांटिटी निकलेगी कि कितना मटेरियल आपको रिक्वायर्ड है। अगर आप थ्री डी डिजाइनिंग कराएंगे तो उससे एक्चुअल एस्टिमेट निकल जाएगा कि कितना खर्चा आपको लगने वाला है ये मोल्डिंग बीट का डिजाइन वर्क करते समय। इससे एस्टिमेट भी निकल जाएगा, इससे बजट भी निकल जाएगा और बहुत ट्रांसपेरेंट क्लैरिटी हो जाएगी आपको काम करवाने से ही पहले। तो सबसे पहले अगर आप भी raipur छत्तीसगढ़ में रहते हैं और आपको ये मोल्डिंग बीट की रिक्वायरमेंट है तो ये आपको डायरेक्ट फैक्ट्री प्राइस में अवेलेबल हो जाएगी हमारे पास से। स्क्रीन में नंबर डिस्प्ले हो रहा है और अगर आप वर्किंग कराना चाहते हैं इसकी तो वो भी आपको सर्विसेज मिल जाएंगी।
ऐसे ही raipur छत्तीसगढ़ में हमने 700 प्लस प्रोजेक्ट्स कंप्लीट कर लिए हैं और वो सारे प्रोजेक्ट्स होम Interior के, interior designing के, मॉड्यूलर किचन के, फॉल सीलिंग के, फर्नीचर वर्क के, यूपीवीसी विंडोज के या जितने भी टाइप के प्रोजेक्ट्स हैं, इसके स्क्रीन में आप देख रहे हैं कि वीडियोस अवेलेबल हैं हमारे यूट्यूब में, शॉर्ट्स में, रील्स में। आप भी ये वीडियोस को चेकआउट कर सकते हैं और हमसे ये वर्किंग करा सकते हैं। आपको मिनिमम प्राइस में बेस्ट क्वालिटी वर्किंग और बेस्ट क्वालिटी फिनिशिंग देखने को मिलेगी। और ये जो पीवीसी मोल्डिंग होता है, इसके बारे में सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है आज का कि इसका प्राइस क्या होता है। इसके प्राइस के लिए सब कुछ डिपेंड करता है कि ये वीडियो कब पब्लिश हो रहा है और आप ये वीडियो कब देख रहे हैं। मैं हमेशा अपने वीडियोस में मटेरियल के प्राइसेस बताना सिर्फ इसलिए अवॉइड करता हूं क्योंकि इट ऑल डिपेंड्स कि आप ये वीडियो कब देख रहे हैं, उस टाइम ये जो मटेरियल है इसका रेट, इसका प्राइस मार्केट में क्या है। इसीलिए मैंने नंबर प्रोवाइड किया है आप सबको कि जब भी आपको ये मटेरियल की रिक्वायरमेंट है या कोई वर्किंग करानी है तो डेफिनेटली आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और आपको टेक्निकल इंफॉर्मेशन, सही इंफॉर्मेशन मिलेगी और बेस्ट प्राइस मिलेंगे। डायरेक्ट फैक्ट्री प्राइस में ये मटेरियल अवेलेबल हो जाएगा। वैसे ही आप पीवीसी मोल्डिंग के बहुत सारे वीडियोस हमारे raipur छत्तीसगढ़ के यूट्यूब में, इंस्टाग्राम में, रील्स में, शॉर्ट्स में देख सकते हैं। मैंने बहुत सारे वीडियोस अपलोड किए हैं। इस एक वीडियो में बहुत सारी साइट को दिखाना पॉसिबल नहीं हो पाता, इसलिए आप वहां से भी वीडियोस को चेकआउट कर सकते हैं। और अगर आप भी raipur छत्तीसगढ़ में रहते हैं तो आप बिल्कुल टेंशन फ्री हो जाइए। interior designing और कंस्ट्रक्शन की वर्किंग हम करते हैं बहुत अच्छी फिनिशिंग और बहुत अच्छी क्वालिटी के साथ, तो आप भी ऐसी वर्किंग करा सकते हैं। प्लीज़ आप सबसे रिक्वेस्ट है कि हमारे यूट्यूब को सब्सक्राइब कर लीजिए, इंस्टाग्राम को फॉलो कर लीजिए और आप भी वीडियोस को चेकआउट कर सकते हैं जो स्क्रीन में डिस्प्ले हो रही है। एक फॉल सीलिंग की वीडियो यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ, वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं, जिसमें raipur छत्तीसगढ़ में हम rupees sixty five only, rupees sixty five पर स्क्वायर फीट ओनली हम फॉल सीलिंग करते हैं पीओपी मटेरियल में, प्लास्टर ऑफ पेरिस में। और आप मॉड्यूलर किचन की वीडियोस भी देख सकते हैं जो स्क्रीन में डिस्प्ले हो रही है। हमने raipur छत्तीसगढ़ में 1000 प्लस मॉड्यूलर किचन्स कंप्लीट कर लिए हैं, तो उसकी वीडियोस और वर्किंग के लिए भी आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। ऐसे ही interior designing की बहुत सारे beautiful project videos, ideas, designs और बहुत सारे वर्किंग और साइट की फोटोज वीडियोस भी आपको देखने को मिलेंगी raipur छत्तीसगढ़ की, तो प्लीज उसे चेकआउट करते रहिएगा। और चलिए मिलते हैं हम हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Till then good day to all of you.